आइस्ट्यस्ट आइसट्रीट चैप्टर कॱा ने कोई चैप्टर है सिर्ड हमारे आइसप्ट क्राइट में देखेंगे पेहले लिखैंगा है वारमर गेटएब और मेरे पर देखेंगे दो ऑलम हां तो इसकेिरा दोल अब देखेंगे आप कुछ और सर्ब के बारे में जाना चाह रहा है जब आपने कभी आइस क्रीम खाई थी तो उसकी क्लिस्ट बनाई है यह आप से बोल रहा है तरीके से ठीक है फिर बोलता है कि विच आइस क्रीम ड्यू लाइक मॉस्ट सबसे जादा कौन सा आइस क्रीम को पसंद करते हैं फ यह सारी चीजी आपको तरीके से आपका ओवर्विव ले रहा है कि आप आइस क्रीम खाएं कि यह सारी चीजी आप खुद में डिसकर्स करें अपने दोस्तों के साथ ठीक है चलिए आपको वित्या को सुरू करते हैं क्या लिख है वेन समर्स इन दे सीटी यानि कि जब सहरो में गर्मियों के दिन आते हैं जो इत होते हैं जो तपते हैं धूप में बहुत तपते हैं और ने होता है ताकि आगे लाइमिंग बना सके अब आगे क्या लिखता है गाडी के साथ गोज टेंडरलिंग मतलब होता है लही जी फैसे पखै अगे फिर आइसक्रीम वाले इंब्रेला होम। तो वही बता जा रहे हैं कि दोप चिलचिलाती वी इस वज़े से वो कह रहे हैं बिनित का मतलब होता है नीचे अपने अंब्रेला के नीचे वो घगड़ाते वे गाड़ी आगे बढ़ाता है है ना फिर ओ वाट जॉइफुल साइट कितना मनोरम द्रिश्यों होता है वो तु आडमी जो हता है वो उसके ऊपर एक पहाड जैसा घुमबद बनाता है उसको मतलब कहों जा रहा है उसी को माउंट से यहां पर रसा आँ आइस्क्रीम का जो करन में भरने के बाद जो गुमबद पे लगाता आइस्क्रीम उसकी बारें माथ करत कि जा जा रही कोई ठंडे ठंडे होता है इसके बारे में चित्रिट किया रहा है तो मतलब यह बता रहा है कि जब बहुत चिलचलाती दूप होती है जब इतना की इत भट्टे की तरह तप रहा होता है उससे में आइस्क्रीम वाला आता है अपने छोटी गाड़ी से जो कि आवाज करते जो पर दिर्श को देखके यह बता आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं पर Unda चॉक्लिट, स्ट्रॉबरि, वणी यह सारे फ्लेवर से कॉने लग अलग अलग फ्लेवर से हैं वनीला जो होता है एक तरीके सफेद कलर का होता है चौकलेट जो होता है ब्लैक कलर का होता है आपने अकसर देखा होगा श्रॉवेरी जो होता है आपका पिंक कलर का मतलब उसका अलग स्मयल होती है तो यह सारे फलों की अलग-अलग स्ट्रॉवेरी फल है इनकी अलग-अलग चीजे ये भी चीजे लेके आता है वो from bottles full of frosty fish frosty का मतलब होता है बहुत थन्दा चीजे लेके आता है पीने की भी होती है from bottles full of frosty fish क्यों आइस क्रीम के साथ साथ कई आइस क्रीम आले होते हैं वो बॉटल में माइट मतलब होता है मतलब ये आपका आता है कि सकना है ना इसमें संदे है his card might be a flower bed उसका जो कार्ट है कुछ ऐसा प्रतीत होता है कि एक full का बिस्तर है क्योंकि जाहिर से बात है जो जो आइस क्रीम है वो अलग-अलग color के हैं अलग-अलग flavor के है of roses and sweet peas कुछ-कुछ तो गुलाब के color के होते हैं गुलाबी color के sweet peas मतलब जो हरे मटर की दाने की तरह होते हैं है ना the way the children cluster around cluster का मतलब होता है जूंड लगाना तो दभी इस तरीके से बच्चे उसके चारो तरफ जूंड लगाते हैं as thick as honey थीक मतलब मोटा मतलब ऐसा लगता है कि honey जानी कि मत्मकी के चत्ते की थरफ उसके आस-पास मंडरा रहे हैं तो यह सारी चीजे थी जो एक इस्क्रीम मैं के बहाफ पर सोचा गया है हमारे लिखक के दौर जिसका नाम है रैचल फिल्ड तो अश्या करते हम आपको यह वीडियो समझ में आई होगी अगर कोई तुरूटी हुई हो तो उसके आप क्वेरी कर सकते हैं आपको अपने कमेंट सेल्क्शन में डाल सकते हैं और ज्यादा ज्यादा सब्सक्राइब करें और शेयर करें थैंक्यू